आजाद भारत के इतिहास में पहली बार उच्चतम न्यायालय के चार मौजूदा न्यायाधीशों ने आज अपना कामकाज छोड़कर आनन-फानन में प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और देश के मुख्य न्यायाधीश की कार्यशैली पर सवाल खड़े किए। इसके बाद देर शाम मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर मुद्दे पर अपनी राय रखी। कांग्रेस की ओर से पहले तो रणदीप सुरजेवाला ने मीडिया को संबोधित किया, लेकिन इसके बाद Rahul Gandhi ने, जो कांग्रेस के अभी अध्यक्ष बने हैं, ये कहते हुए कि चूँकि मामला गंभीर है इसलिए मैंने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में भाग लिया। आइए सुनते हैं कि क्या कुछ कहा Rahul Gandhi ने।
ये ये ऐसी घटना पहली बार हुई है, चार Supreme Court के जजेस ने सवाल पूछे हैं। गंभीर मामला है, इसलिए कांग्रेस पार्टी ने स्टेटमेंट दिया और मैंने भी सोचा कि मैं भी दो तीन शब्द कहूँ। जो सवाल उन्होंने उठाए हैं बहुत ज़रूरी सवाल हैं, इनको ध्यान से देखा जाना चाहिए, एड्रेस किया जाना चाहिए। उन्होंने जस्टिस लोया जी की बात उठाई है, इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए, हाईएस्ट लेवल Supreme Court के हाईएस्ट लेवल जजेस के लेवल पे इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए। जो हमारा लीगल सिस्टम है उस पर हम सब भरोसा करते हैं, पूरा हिंदुस्तान भरोसा करता है, और ऐसी गंभीर बात उठी है इसलिए हम इस पे स्टेटमेंट दे रहे हैं।
आपको बता दें कि शीर्ष अदालत के दूसरे वरिष्ठतम न्यायाधीश जस्टिस चेलामेश्वर के तुगलक रोड स्थित आवास पर बुलाए गए संवाददाता सम्मेलन में चारों न्यायाधीशों ने सर्वोच्च अदालत की कार्यप्रणाली में प्रशासनिक व्यवस्थाओं का पालन नहीं किए जाने और सुनवाई के लिए महत्वपूर्ण मुकदमों के आवंटन में मनमाना रवैया अपनाने का आरोप लगाया। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जस्टिस चेलामेश्वर के साथ justice Madan B Lokur, justice Ranjan Gogoi और जस्टिस कुरियन जोसेफ भी उपस्थित थे।